दोस्तों, अगर आपने कोई भी तत्काल टिकट बुक किया, अगर वो वेटिंग हो गया है तो उस कंडीशन में आपको क्या करना चाहिए, कितने नंबर तक का तत्काल वेटिंग टिकट कंफर्म हो जाता है, अगर तत्काल टिकट को आप कैंसिल करते हैं तो आपको कितने चार्जेस देने पड़ते हैं। दोस्तों, इन सारे टॉपिक के बारे में आज की इस वीडियो में हम लोग पूरा डिटेल में बात करने वाले हैं। और दोस्तों साथ ही साथ आपको इस वीडियो को स्किप करने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। दोस्तों वीडियो यहीं से स्टार्ट होने वाला है, तो आइए चलिए शुरू कर लेते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम लोग बात करेंगे तत्काल टिकट के कैंसिलेशन चार्जेस के बारे में। तो दोस्तों अगर आपका तत्काल का वेटिंग टिकट है, अगर आप उसको कैंसिल करेंगे, यानी कि अगर आपके टिकट का स्टेटस वेटिंग में है, अगर आप उसको कैंसिल करते हैं तो चाहे आपका टिकट किसी भी क्लास का हो, यानी कि फर्स्ट एसी हो, सेकेंड एसी हो, थर्ड एसी हो, स्लीपर भी हो, किसी भी क्लास का हो, वहाँ पे आपसे sixty rupees plus GST charge किए जाएंगे। और दोस्तों अगर आपका तत्काल का टिकट कंफर्म हो गया है तो दोस्तों उसको आप कभी भी भूल के भी कैंसिल मत करिएगा, क्योंकि दोस्तों अगर आपका तत्काल टिकट कंफर्म होता है तो दोस्तों उसको कैंसिल करने पर रेलवे एक रुपया भी रिफंड नहीं करता है। दोस्तों अब हम लोग बात कर लेते हैं कि कितने नंबर का तत्काल वेटिंग टिकट कंफर्म हो जाता है। तो दोस्तों तत्काल टिकट वही लोग लेते हैं जिनको बहुत ही इमरजेंसी में यात्रा करना रहता है। तो दोस्तों तत्काल टिकट के कंफर्म होने के चांसेस बहुत ही कम होते हैं। दोस्तों नॉर्मली कंडीशन में तीन से लेकर चार वेटिंग तक कंफर्म होने के चांसेस होते हैं। अगर ये वेटिंग का नंबर इससे ऊपर है तो दोस्तों मान के चलिएगा कि आपकी जो टिकट है वो कंफर्म नहीं होगी। और दोस्तों एसी के कोच में ये नंबर और ज़्यादा कम हो जाता है। दोस्तों अभी मैंने आपको स्टार्टिंग में जो तीन से चार नंबर बताया, एसी के कोचेज में ये नंबर दो से लेकर तीन तक होते हैं। दोस्तों आपकी वेटिंग जो है एसी के किसी भी क्लास की दो से लेकर तीन है तो उसके कंफर्म होने के कुछ चांसेज हैं। अगर दोस्तों इससे ज़्यादा की वेटिंग है तो वहाँ पे उसके कंफर्म होने के चांसेस बिल्कुल ना के बराबर होते हैं। दोस्तों अब हम लोग बात कर लेते हैं कि अगर आपका तत्काल टिकट वेटिंग हो गया तो आपको उस कंडीशन में क्या करना है। तो दोस्तों आपको सिर्फ और सिर्फ वेट कर लेना है, क्योंकि दोस्तों अगर आपका तत्काल टिकट वेटिंग में रह गया तो वो अगर कंफर्म नहीं होता है चार्ट प्रिपरेशन होने के बाद भी, तो वो खुद से कैंसिल हो जाएगा ऑटोमेटिकली और आपको आपका पूरा पैसा तीन से लेकर चार वर्किंग डेज में आपके बैंक अकाउंट में ऑटोमेटिकली आ जाएगा। आपको वहाँ पे कुछ भी नहीं करना पड़ेगा, सिर्फ आपके जो चार्जेस हैं सिक्सटी रुपीज़ प्लस जीएसटी कटेंगे, चाहे आपका टिकट किसी भी क्लास का है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में आपको मैं समझा पाया तत्काल टिकट से रिलेटेड सारे टर्म्स एंड कंडीशन को। दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। और दोस्तों अगर आगे भी आपको भविष्य में ऐसी नॉलेजेबल वीडियो को देखना होगा तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। और दोस्तों अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो एक लाइक जरूर दे दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों आपको मुझे लाइक से काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। दोस्तों मिलते हैं अगली इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Happy journey.